हार तो जैसे इस वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के मुकद्दर में लिख दी गई है। न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका और अफगानिस्तान से बुरी तरह मैच हारने के बाद अब श्रीलंका से हार ने इंग्लैंड प्लेयर्स को तोड़ के रख दिया। आज इंग्लैंड की बैटिंग बुरी तरह नाकाम हो गई और सबकी उम्मीदें बेन स्टोक्स से वाबस्ता थीं। बेन स्टोक्स जब आउट होकर पवेलियन की तरफ लौट रहे थे तो उनकी आंखों में आंसू थे। बेन स्टोक्स के आउट होते ही इंग्लैंड के ड्रेसिंग रूम में जैसे सफ़े मातम बिछ गया। तमाम प्लेयर्स परेशान और अफसुर्दा दिखाई दिए। इतने कम स्कोर का टारगेट देने पर jos buttler की हालत देखने लायक थी। इंग्लैंड के प्लेयर्स जब बॉलिंग करने के लिए आए तो तब भी सब प्लेयर्स परेशान और अफसुर्दा थे। डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड इतने मैचेस हारने के बाद दिल बर्दाश्ता होकर रो पड़े। श्रीलंका की टीम ने शानदार बॉलिंग की और तमाम खिलाड़ियों को आउट कर दिया। श्रीलंका से ये मैच हारने के बाद इंग्लैंड के सेमीफाइनल में जाने की तमाम उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं।